Assalamu alaikum dear students. Today our chemistry lecture. Our topic name is alkyne and our unit number is 4. Students, आज यूनिट नंबर 4 हाइड्रोकार्बन्स में हमने अल्काइंस को डिस्कस करना है, तो स्टार्ट करते हैं अपने लेक्चर को। अल्काइंस, अल्काइंस जो हैं हमारे पास हाइड्रोकार्बन्स हैं, हम जानते हैं ये हमारे पास अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स की एक टाइप है। तो स्टार्ट करते हैं इसकी डिटेल। इंट्रोडक्शन में हमने पढ़ा था कि हाइड्रोकार्बन्स तीन तरह के होते हैं, अल्केन, अल्कीन और अल्काइन। अल्केन्स सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स होते हैं, अल्कीन और अल्काइन जो है वो अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स होते हैं। अल्कीन, अल्केन को हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, तो स्टार्ट करते हैं अल्काइंस को। सबसे पहले जो सिंपलेस्ट अल्काइन है वो हमारे पास है एसिटाइलिन। ठीक है, एसिटाइलिन को अगर देखा जाए तो इसको कहा जाता है कि ये हमारे पास एक बेस्ट, एक सिंपलेस्ट एग्जाम्पल है अल्काइन की। अगर इसका मॉलिक्यूलर फार्मूला देखें तो वो है हमारे पास C two H two. Alkynes are also called acetylene because of the name of the first member of the series is acetylene. अगर अल्काइंस का हम सीरीज़ देखें, सीरीज़ या मेंबर्स देखें जो एक सीरीज़ में चलते आ रहे हैं, तो उसमें सबसे पहले आने वाला जो नेम है या जो सबसे पहले आता है मेंबर, उसका नेम है एसिटाइलिन। इस वजह से हम कहते हैं कि सिंपलेस्ट अल्काइंस जो हैं वो क्या है हमारे पास, एसिटाइलिन, क्योंकि ये फर्स्ट मेंबर है अल्काइंस का। उसके बाद हम देख लेते हैं इसका molecular condensed structural and dot and cross formula. जिस तरह हमने अल्कीन अल्केन का डिस्कस किया था प्रीवियस अपने लेक्चर्स में, अल्केन का भी हमारे पास टेबल गिवन था, उसमें सारे सीरीज़ में, सीरीज़ ऑफ मेंबर्स नेम बताए हुए थे, उनका मॉलिक्यूलर फार्मूला क्या होता है, उनका स्ट्रक्चरली किस तरह से हम उस चीज़ को रिप्रेजेंट करते हैं, डॉट एंड क्रॉस फार्मूला क्या है। सेम इसी तरह अल्काइंस जो हैं उनका भी डिस्कस कर लेते हैं।
स्टूडेंट्स, ये हमारे पास टेबल गिवन है, molecular condensed structural and electronic formula, जिसको हम डॉट एंड क्रॉस फार्मूला भी बोलते हैं अल्काइंस का। सबसे पहले हमारे पास नेम गिवन है acetylene, ethyne, methyl acetylene, propyne, dimethyl acetylene. Di means के टू मिथाइल हैं, एसिटाइलिन को हम क्या बोलेंगे, ब्यूटाइन। मॉलिक्यूलर फार्मूला की अगर बात करें तो एसिटाइलिन का जो मॉलिक्यूलर फार्मूला है वो है C two H two, methyl acetylene C three H four, dimethyl acetylene C four H six. अगर इनके फार्मूलाज को कंडेंस्ड फॉर्म में लिखें तो वो हमारे पास एसिटाइलिन का आएगा H C triple bond C H. तो स्टूडेंट्स, यहाँ पे जो ट्रिपल बॉन्ड है वो रिप्रेजेंट कर रहा है कि ये हमारे पास अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है। अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन में हमने जब अल्कीन और अल्काइन का, अ, जिक्र किया था इंट्रोडक्शन में, तो मैंने आपको बताया था कि जो अल्कीन है उसमें डबल बॉन्ड प्रेजेंट होता है और अल्काइन के अंदर ट्रिपल बॉन्ड प्रेजेंट होता है। तो ये इसकी बेस्ट एग्जांपल है, आपको अंडरस्टैंड हो भी गया होगा, नहीं हुआ तो इस चीज़ पे आप फोकस करें और मेमोराइज़ कर लें। कंडेंस्ड फार्मूला बेसिकली शो कर रहा है कि एसिटाइलिन जो कि हमारे पास एक मेंबर है अल्काइन का, उसके अंदर ट्रिपल बॉन्ड प्रेजेंट होता है। नेक्स्ट जो मिथाइल एसिटाइलिन है, इसका फार्मूला है हमारे पास H three C bond C triple bond C H. Next third वाला जो हमारे पास मेंबर गिवन है डाईमिथाइल एसिटाइलिन, तो इसका कंडेंस्ड फार्मूला हमारे पास कुछ इस तरह से है H three C bond C, C stands for carbon, triple bond carbon bond C H three. अगर हम इन फार्मूलाज को स्ट्रक्चरली रिप्रेजेंट करना चाहें तो इनके स्ट्रक्चर्स हमारे पास गिवन हैं। ये स्ट्रक्चर स्टूडेंट्स हमारे पास है एसिटाइलिन का, ये है मिथाइल एसिटाइलिन का, and the third last is dimethyl acetylene. Last पे हमारे पास है डॉट एंड क्रॉस फार्मूला, जिसको हम इलेक्ट्रॉनिक फार्मूला भी बोलते हैं। इसको आप डॉट एंड क्रॉस फार्मूला क्यों बोलते हैं, आप ऑलरेडी इस चीज़ के बारे में जानते होंगे, अगेन रिवाइज करवा देती हूँ आपको कि ये जो डॉट और क्रॉस होते हैं ये एक्चुअली रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं इलेक्ट्रॉन्स को, इलेक्ट्रॉन्स की शेयरिंग को, ठीक है। अगर हम देखें कि यहाँ पे बॉन्ड बना हुआ है कार्बन और हाइड्रोजन के दरमियान, तो एक साइड पे डॉट है हाइड्रोजन वाली साइड पे क्रॉस है, तो क्रॉस वाला जो इलेक्ट्रॉन है हाइड्रोजन का है, उसने शेयरिंग की हुई है कार्बन एटम के साथ, कार्बन एटम के इलेक्ट्रॉन के साथ। तो इस तरह से इनके दरमियान में बॉन्ड फॉर्मेशन हुई है। सेम लाइक हमारे पास नेक्स्ट दोनों जो हैं इनके dot and cross formulas given है, आप देख सकते हैं। उसके बाद हमारे पास पॉइंट है अकरेंस का। अकरेंस में स्टूडेंट्स एसिटाइलिन को अगर देखा जाए तो ये फ्री इन नेचर नहीं होती, ठीक है। Acetylene are present in coal gas, coal gas के अंदर प्रेजेंट होती है और परसेंटेज कितनी है हमारे पास, 0.06%। नेक्स्ट हमारे पास है preparation of alkynes, how to prepare. हम अल्काइंस को किस तरह से तैयार कर सकते हैं, हमने ये बात पहले ही डिस्कस कर ली है कि नेचर में ये अवेलेबल नहीं होते फ्रीली, तो इनको प्रिपेयर किस तरह से करेंगे। हमारे पास यहाँ पे मेथड्स गिवन है। डी हाइड्रो हेलोजिनेशन, ठीक है, डी हाइड्रो हेलोजिनेशन, यहाँ पे पूरी जो स्टेटमेंट हमारे पास गिवन है, dehydrohalogenation of vicinal dihalides. Dihalides mean two halides, halides हमारे पास क्या होते हैं, हैलोजेंस होते हैं जो ग्रुप नंबर 17 से बिलोंग करते हैं, ठीक है। When vicinal dihalide is heated, यहाँ पे अब हमारे पास जो मॉलिक्यूल, अ, सॉरी, जो हमारे पास स्ट्रक्चरल गिवन है जिसके साथ हमने रिएक्शन करवाना है अल्कोहलिक के ओ एच का, वो हमारे पास क्या है, विजिनल डाईहलाइड्स। यहाँ पे स्टूडेंट्स आप देख सकते हैं कि यहाँ हमारे पास दो हैलाइड जो हैं वो प्रेजेंट हैं, इनको हम बोलेंगे विजिनल डाईहलाइड्स और इसका रिएक्शन करवाना है टू के ओ एच के साथ। तो in the presence of alcohol और टेम्परेचर हमारे पास गिवन है 100 सेल्सियस। यहाँ पे अब जो हमारे पास रिजल्ट आएगा वो आएगा ethyne H C triple bond C H, जिसको हम एसिटाइलिन भी बोलते हैं, plus two K C L plus two water के मॉलिक्यूल। अब ये जो रिएक्शन हमने करवाया है, two hydrogen atoms along with two halogen atoms are removed from two adjacent carbon. Adjacent carbon means to say ये वाली कार्बन्स जिनके साथ ये अटैच हुए हुए हैं, यहाँ से रिमूव कर लेना है इनको with the formation of a triple bond. यहाँ पे हमने ट्रिपल बॉन्ड की फॉर्मेशन की है। क्यों की है? क्योंकि हम प्रिपेयर कर क्या क्या रहे हैं, अल्काइंस। अल्काइंस की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो डेफिनेटली अल्काइंस के अंदर ट्रिपल बॉन्ड प्रेजेंट होता है। तो ट्रिपल बॉन्ड बनाने के लिए हम एडजेसेंट कार्बन के साथ जो विजिनल डाईहलाइड जो हाइड्रोजन होंगे उनको हम रिमूव करके प्रोडक्ट्स में कन्वर्ट कर लेंगे, ठीक है।
नेक्स्ट हमारे पास है dehalogenation of tetrahalides. When alkyl tetrahalides are heated with zinc dust, the elimination of halogen atoms takes place to form ethyne. Ji reaction हमारे पास गिवन है alkyl tetrahalide. Tetra means four. पहले हमने पढ़ा था vicinal dihalides, di means two, tetra means four. अब इसमें जो हमने रिएक्शन देखना है उसमें हमारे पास नंबर ऑफ हैलाइड्स कितने हैं, फोर हैं, one two three and four. Reaction किसके साथ करवाना है हमने, जिंक मेटल के साथ करवाना है डस्ट, ठीक है। हीट प्रोवाइड करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा इथाइन प्लस हमारे पास आएगा two Z N C L two. तो ये हमारे पास रिएक्शन में क्या हुआ कि एक्चुअली हमने क्या चीज़ तैयार करनी है, अल्काइन, ठीक है। अल्काइन की प्रेपरेशन हम पढ़ रहे हैं। तो इसमें ये जो हमारे पास फोर हेलाइड्स थे जिनको हमने टेट्रा हेलाइड्स बोला है, ये रिमूव हो जाएंगे। क्यों? रीज़न क्या है, हमारे पास हम फॉर्मेशन होनी है यहाँ पे ट्रिपल बॉन्ड की, और इस वजह से यहाँ पे ये फोर जो है रिमूव हो जाएंगे और हमारे पास अल्काइन आ जाएगा और plus two Z N C L two. Next students हमारे पास इसकी कुछ फिजिकल प्रॉपर्टीज़ हैं। अल्काइंस जो हैं बनाते हैं series of compounds. First member acetylene है, कलरलेस गैस होती है, गार्लिक ऑर्डर होता है। एसिटाइलिन स्लाइटली सॉल्युबल होते हैं वाटर के अंदर, सॉल्युबल होते हैं इन ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स के अंदर। अब वो ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स कौन कौन से हैं, जिंक है, अल्कोहल है, एसीटोन है, ईथर है। उसके बाद एसिटाइलिन जो है स्लाइटली लाइटर होता है than air. Alkynes are also flammable, they produce smokers flames than those of alkanes and alkenes. ये कुछ इसके जनरल फिजिकल प्रॉपर्टीज़ हैं, इतनी डिफ़िकल्ट नहीं है, मैंने आपको रीड करवा दिया, आपने इसको एज it is याद करना है कि कलर क्या होता है, ऑर्डर कैसा होता है, सॉल्युबल है वाटर में नहीं है, एयर से लाइटर हैं और फ्लेमेबल होते हैं। उसके बाद इसके केमिकल रिएक्शंस हैं। अल्काइंस जो हैं रिएक्टिव कंपाउंड्स होते हैं। क्यों होते हैं रिएक्टिव कंपाउंड्स आपको पता होना चाहिए। इसके अंदर ट्रिपल बॉन्ड प्रेजेंट होता है और ये अनसेचुरेटेड होते हैं। ट्रिपल बॉन्ड कंसिस्ट करता है टू वीक बॉन्ड्स पे एंड एक स्ट्रॉन्ग बॉन्ड पे। वो जो टू वीक बॉन्ड्स होते हैं वो ब्रेक हो जाते हैं when alkynes react with other substances. Two weak bonds are broken one by one by addition. क्या होता है इजीली जो हमारे पास एक जो बॉन्ड होता है वो स्ट्रॉन्ग होता है। लाइक हमारे पास एग्जांपल उसकी है अल्केन। अल्केन सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स होते हैं और उनके अंदर सिर्फ एक बॉन्ड प्रेजेंट होता है, और जो अल्काइंस हैं इनके अंदर ट्रिपल बॉन्ड प्रेजेंट होता है, एक स्ट्रॉन्ग होता है और दो जो होते हैं वो वीक होते हैं। इसमें स्टूडेंट्स हमारे पास रिएक्शंस हैं। सबसे पहले जो हमारा रिएक्शन है वो है एडिशन ऑफ हैलोजन। पहले हमने हैलोजन्स को, हैलाइड्स को रिमूव किया था, डाई हैलाइड को और टेट्रा हैलाइड को। अब यहाँ पे हमने ऐड करना है क्लोरीन एंड ब्रोमीन को ऐड करना है एसिटाइलिन के अंदर, और क्या बनेगा हमारे पास, टेट्राक्लोरोइथेन एंड टेट्रा ब्रोमोइथेन। अब जो ब्रोमीन वाटर है उसको हमने ऐड करना है एसिटाइलिन के अंदर। Red brown colour bromine water का होगा, वो डिस्चार्ज हो जाएगा रैपिडली, जल्दी से, due to formation of colourless. अब जो हम टेट्रा ब्रोमो इथेन बना रहे हैं वो कलरलेस होगी, तो उससे क्या होगा कि जो ऑलरेडी कलर है रेड ब्राउनिश कलर जो प्रेजेंट होगा वो फ़ौरन से डिस्चार्ज आउट हो जाएगा। तो रिएक्शन हम देखते हैं, ये रिएक्शन है हमारे पास। इसमें हमने एसिटाइलिन के अंदर हैलोजन जो है, ब्रोमीन वाटर जो है उसको ऐड करना है, जिसका कलर था रेड ब्राउन, वो डिस्चार्ज हो जाएगा। तो हमारे पास एक कलरलेस, अ, प्रॉपर्टीज़ रखते हुए यहाँ बनेगा tetrabromo ethane. This reaction is use to identify the unsaturation of alkyne. अगर हमारे पास कोई मटेरियल गिवन है जिसमें हमें यही नहीं पता कि वो सैचुरेटेड है या अनसैचुरेटेड है, तो हमने उस चीज़ को फाइंड आउट करने के लिए, आइडेंटिफाई करने के लिए इस रिएक्शन को यूज़ करना है, तो हमें पता चल जाएगा कि अनसैचुरेशन है। अनसैचुरेशन होगी तो वो अल्केन्स होंगे डेफिनेटली। नेक्स्ट हमारे पास है oxidation with K M N O four. Oxidation में ethyne is oxidised by alkaline K M N O four and four hydroxyl groups add to the triple bond such as. सबसे पहले अगर हम अल्काइन की बात करें, अल्काइन के अंदर हमने two K M N O four add करना है, साथ में हमारे पास वाटर गिवन है, तो हमारे पास जो प्रोडक्ट्स आएंगे यहाँ पे फोर आप देख सकते हैं, टू ये अपर साइड पे है, टू लोअर साइड पे, हाइड्रोक्सिल ग्रुप्स आ जाएंगे, plus two M N O two plus two K O H.
नेक्स्ट हमारे पास दिस इंटरमीडिएट प्रोडक्ट, जो दरमियान वाला प्रोडक्ट है, एलिमिनेट कर देगा वाटर मॉलिक्यूल्स को और क्या बनाया देगा, ग्लिस, glyco, glyoxal which is further oxidise to form oxalic acid. अब ये जो हमारे पास प्रोडक्ट बना है इसको हम यहाँ पे लेंगे एज अ रिएक्टेंट, तो यहाँ से जो वाटर मॉलिक्यूल हैं वो रिमूव हो जाएंगे, एलिमिनेट हो जाएंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले क्या बनेगा, ग्लाइऑक्सल, और नेक्स्ट लास्ट पे जो हमारे पास प्रोडक्ट आएगा वो आएगा ऑक्सैलिक एसिड। नेक्स्ट हमारे पास यूजेस हैं एसिटाइलिन के, अल्काइंस के। एसिटाइलिन प्रोड्यूस किस तरह से होता है? Oxy acetylene flame with oxygen, it is a highly exothermic reaction, heat released is used for welding purposes. Welding purposes में यूज़ होती है एसिटाइलिन, यूज़ की जाती है प्रिपेयर करने के लिए कुछ केमिकल्स। अब वो केमिकल्स कौन-कौन से हो सकते हैं, अल्कोहल्स हो सकते हैं, एसिटल्डिहाइड्स हो सकते हैं, कुछ एसिड्स हो सकते हैं। थर्ड पॉइंट है हमारे पास, इसको यूज़ किया जाता है फ्रूट्स रैपिंग। फोर्थ है हमारे पास used for the manufacturing of polymer products like polyvinyl chloride, polyvinyl acetate and synthetic rubber like neoprene. Neoprene. Fifth है हमारे पास polymerise to form benzene which is used as raw material to form a variety of organic compounds. Variety of organic compounds की मैन्युफैक्चरिंग के लिए इसको as a raw material use किया जाता है। तो स्टूडेंट्स, आज का हमारा ये टॉपिक यहाँ पे क्लोज हो रहा है, एंड हो गया है। ये चैप्टर हमारा हाइड्रोकार्बन्स वाला कंप्लीट हो चुका है, जिसमें हमने डिटेल में डिस्कस किया है हाइड्रोकार्बन्स को, जो कि हमारे पास डेरिवेटिव्स होते हैं ऑर्गेनिक कंपाउंड्स के। इसमें हमने तीन मेजर ग्रुप्स पढ़े हैं, alkanes, alkenes and alkynes, and उस उनकी फॉर्मेशन कैसे होती है, उसमें एडिशन किस किस चीज़ की होती है, उनकी प्रॉपर्टीज़, उनके यूजेस, ईच एंड एवरीथिंग। अब नेक्स्ट हमारे पास है इसका होम टास्क। आपने अल्काइंस को लर्न करना है और राइट करना है। यूनिट नंबर फोर का हमारा टॉपिक है और हमारे फोर नंबर जो टॉपिक का है इसका नेम है हमारे पास हाइड्रोकार्बन्स। आज का लेक्चर यहाँ पे कंप्लीट होता है। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में हम न्यू चैप्टर स्टार्ट करेंगे। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।